ओम शांतिंग आज एकत्यस जानवरी दोहजार चौबिस बाबा के महवाक्चे हैं मीथे बच्चें अभी तम्हें शांतिंग और सुख के टौवर में चलना है इसलिए अपने स्वभाव और केरक्टर को सुधार दे जाओ पुराने को परिवर्तन करू प्रश्न है दिमाग सदारी फ्रेश रहे उसकी युक्ती क्या है उत्तर है बाप जो सुनाते है उसका मन्थन करू विचार सागर मन्थन करने से दिमाग सदारी फ्रेश हो जाता है जो सदा रिफ्रेश रहते हैं, वह दूसरों की भी सर्विस कर सकते हैं, उनकी बैटरी सदा चार्च होती रहती है, क्योंकि विचार सागर मन्थन करने से सर्विश शक्तिमान बाप के साथ कनेक्शन जुटा रहता है, धार्णा के लिए मुख्य सार है, पहला स्कॉलर्शिप लेने के लिए अच्छी तरहां से पुरुशार्थ करू, तीचर बन औरों को राजयोग सिखाऊ, गाइट बन सबको घर का रास्ता दिखाने की सेवा करू, दूसरा, सर्व शक्तिमान बाप की जाद से अपनी बैटरी चार्ज करनी है, बाप से प्रतिज्या करने के बाद कभी काम की चोट नहीं खानी है, वर्दान है, सिवा भाव से संपन्न बन हर आतमा को प्राप्ति की मेवा का आनुभव कराने वाले सच्चे सेवाधारी भावर, सच्चा सेवाधारी वह है, जो हर आतमा की प्रतिं सदाशुव भावना, श्रेष्ट कामना रखता है, वह सिर्फ स्पीच नहीं करता, लेकिन सिवा भावद्वारा सर्व के प्रतिं खुशी की भावना, शक्तियों के प्राप्ति की भावना, उमांगुत्साहा, बढ़ाने की भावना रख सहयोग की अनुभूती कराता है, सिवा द्वारा उन्हें प्राप्तियों का मेवा अनुभव करा देना यही सच्ची सेवा है, ऐसी सेवा में तपस्या समाई हुई है, स्लुगन है, बापकी दुआए लेनी है, तुसने ही सपूत आज्याकारी बच्चे बनो, अम शांते क्रते दो कि अनुभव का अनुभव कर देना यह तुआば गई ऑनते अनुभव